दोस्तो नमस्कार मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत सागत है अचार अचार का नाम सुनते ही तो मुँमें पानी आ जाता है तो चलिए आज हम लोग बनाएंगे मिर्शी का चट पटा अचार जिसे बनाना बिल्कुल आसान हो जाता है और इसे बनाते के साथ ही हम लोग खान इसका डेंठल तोड़कर और सुखा कर ले लिए हैं मतलब आप सुखा नहीं रहे तो इसका पानी पोच कर ले लीजिए अब ले लेंगे एक बोड जिस पर मिर्ची को कट करेंगे एक मिल्ची लेंगे अब इस तरह से देखे चाकूप के मदद इसको बीच से फाड़ेंगे आप यह दी फाड़ना नहीं चाहते हैं तो आप बीच से तोड़ कर भी ले सकते हैं लेकिन साधाने से से आप फाड़िएगा नहीं तो पता चला कि हाथ में लग गया और इसमें आप घर में दी छोटा बच्चा है तो उसे आप साइड में कर लिजिए या किसी को दे दीजिए बाहर ले जाए उन लोग रख ले नहीं तो बच्चा लोग न मेरा खुद छोटा बच्चा है तो मैं इसको अलग कर दे थी क्योंकि यह न जब में बना रहे थी तब तक मेरा हाथ जो था न यह सारा मिर्सी जो है ना उकट करके रेडी कर लिये हैं अब ले लेंगे एक पैन कि उसको गरम कर लेंगे उसमें डाल देंगे एक चमच के जितना मेथी दाना और हम चमच के जितना ही ज्टाना पाउडर देंगे तो साबो दल दे घरना हूं और सारा मेजर्मेंट मैं हाथ से ले रही हैं उसके बाद ले लेंगे इसमें अजवाइन मंग्रैल और हींग भी आप ले सकते हैं हींग तो पाचकी के लिए है ना तो बहुत अच्छा हो जाता है वो टेस्ट को और इनहेंस कर देता है सारे चीज़ों को मैं थोड़ा सा रोष्ट कर लें उसके बाद सबसे इसमें जो मियन ट्रीक होता है यह सबसे ट्रीक यह है कि आपको सबसे पहले मीथी को अच्छी तरह से भून लेना है उसके बाद फ्लेम को लो कर दीजिए बंद कर दीजिए उसके बाद इसको हलका सा रोष्ट कर लीजिए यह ठंडा हो चुका था मैं उसको पीस कर से जना है कि यह कलर के लिए डाला जाता है दो चममाच के जितने डालएंगे इसमें हल्दी पाउडर से मसाला जल्दी जो अचार होता है न वो खराब नहीं होता है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है कि अब डालेंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग इसी थोड़ा सा मिक्स करेंगे उसके बाद इसमें डाल लेंगे एक चम्मेश के जितना आमचुर का पावडर यदि आपके पास आमचुर का पावडर नहीं है तो आप इसमें निम्बू का रस भी यूज कर सकते हैं तीन ये चार निम्बू को कट करके आप उसका जूस निकाल कर डाल दीजिए बहुत ही परफेक्ट हो जाएगा बहुत अच्छा लगता है ये खाने में ये देखिए मैं दो निम्बू लिए हूं बता रही हूं आपको कि आपके पास सिद्धी नहीं है तो निम्बू का रस की दाले को ना तो मैं तैल को ठोड़ा सा डाल कर मिक्स कर लें अजैकर ले रही हूं ऐस fiber आप अचार बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगए खाने में आप अचार में जब भी अचार बनाएं ना तो आचार में सर्षो का तेल ही आप डालें इसे अचार खड़ाब नहीं हो यह हमारा मसाला मिक्स हो गया है अब मैं इसमें डालूंगी जो मिर्ची कट करके रखे हैं उसको आप इसे हाथ से नव मिला है नहीं तो पता चला कि हाथ पुड़ा और जलन देने लगेगा हाथ में पुड़ा लग जाता है न मिर्ची तो बहुत जलन देने लगता है तो आप इसे चम्माच या बड़ा बरतन बड़ा कल्ची ये सब चीशे ही मिक्स करें बड़ा चम्माच आसानी से मिक्स हो जाता है और बड़ा बर्तन में आप इसे बनाईएगा एक बार मैं जो डाले थे उसको मिक्स करें उसके बाद इसको भी मैं डाल दे रहे हुआ और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे देखे दो गिरह हुआ था उसको मैं आराम रांसे हाथ से उढ़ा रहे थी यह मिर्ची का जाना बहुत है टेस्टी लगता है खाने में खासकर यह भर्षात के सिजन में और ही टेस्टी लगता है यह देखे मिक्स हो चुका है अब मैं इसमें ठोड़ा सा और तेल डाल रहे हुआ उसके बाद इसे और मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से क्योंकि तेल भी मिक्स हो जा चारो तरफ बहुत ही कम तेल में यह अचार बनकर रेडी हो जाता है यह आप तुरण डालकर तुरण भी खा सकते हैं हम लोग तो बनाते हैं बस दूसरे तीसरे दिन से घिल काना ऊचार शूरू कर देते हैं अब बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में झामें इह हमारा परफेक्ट आचार बनकर ready है, अब इसे ट्रांसपर कर लेंगे, ढबा में, आप इसे काच के ढबा में रखेंगे, तो ज़्यादा दिन के लिए स्टोर करके रखना है, तो इसे आप काच के ढबा में रखें, मैं इसे होडलीक्स का डफा में रख रही हूँ य देखे का पहले से मैं धोग कर सुखा कर ले ली हूँ अब इसमें मैं इसे चेल करके रख दूंगी, भर दूंगी इसमें ार इसे धूप दिखा देगे एक से दो दिन के लिए इसको धूप दिखाएंगे तब आचार हमारा जो है ना बिल्कुल खराब नहीं होगा इसे आप साल पर के लिए भी रख सकते हैं बस इसमें थोड़ा सा तेल की मातरा और बढ़ाती चीए बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में यह दिखिए यह हम सारा अचार को भर लिये हैं डबा में अब इसे रख देंगे ढकन बंद करके इसे रख देंगे धूप में दो दिन के लिए धूप है तो रखिए नहीं तो अभी तो हमारे हाँ थोड़ा कम धूप है जदा धूप नहीं है फिर भी मैं रख दे रहे हूं दो घंटे भी धूप लग जाएंगे न तो अच्छा हो जाएगा यह हमारा सूपर ठिस्टी आचार बनकर रेडी है आप इसे अपनों घरे में जरूर बनाएगा प्लीज कमेंट करके जरूर बताएगा कि एप विडियो आपको कैसा लगा यहीं आप मेरे चानल पर नहीं है तो प्लीज मेरे चानल को लाइक से या सब्सक्राइब जरूर किजिए बाबाटे किया